हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा selinux होता क्या है, selinux के मोड्स के बारे में बताऊंगा और इसको एनेबल कैसे करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे selinux होता क्या है। selinux का जो पूरा नाम होता है सिक्योरिटी इनहेंस linux, और selinux जो है हमें प्रोवाइड करता है additional layer system security provide करता है। selinux enable करने के बाद क्या होता है कि हमारे सिस्टम पे कंट्रोल होता है कि कौन हमारे सिस्टम को एक्सेस करेगा कौन नहीं करेगा, वो हम इसके ज़रिए कर सकते हैं। ये इसमें हम लोग पॉलिसी लगा सकते हैं, यूजर बेस पे लगा सकते हैं, रोल बेस पे लगा सकते हैं, टारगेट बेस पे लगा सकते हैं। और selinux जो हमारा होता है वो mandatory access control MAC security mechanism पे काम करता है। ये हम लोग सिस्टम पे दो तरह से हम लोग एक्सेस को कंट्रोल करते हैं। एक हमारा मैक होता है जिसको हम लोग मैंडेटरी एक्सेस कंट्रोल बोलते हैं, और दूसरा जो हमारा होता है डिस्क्रिशनरी एक्सेस कंट्रोल जिसको हम लोग डेक बोलते हैं। डेक में जो हमारा होता है नॉर्मल एक्सेस को कंट्रोल करते हैं, यूजर, ग्रुप और हमारे अदर्स जो है उसमें हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि कौन से यूज़र हमारे कौन से फाइल को एक्सेस करेगा, कौन से यूज़र को राइट्स देनी है, कौन से ग्रुप को देनी है। selinux को जानने से पहले हम लोग डेक के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। डेक का जो पूरा नाम होता है डिस्क्रिशनरी एक्सेस कंट्रोल। हम लोग सिस्टम पे जो स्टैंडर्ड पॉलिसी लगाते हैं यूज़र, ग्रुप और अदर्स पे, उसको हम लोग डेक बोलते हैं, डिस्क्रिशनरी एक्सेस कंट्रोल। इसमें क्या होता है, हम लोग अपने हिसाब से लगाते हैं कौन से यूज़र्स को देनी है, कौन से ग्रुप को देनी है, कौन से अदर्स यूज़र हमारे फाइल को एक्सेस कर पाएगा नहीं कर पाएगा, वो सब सारा हम लोग डेक के थ्रू करते हैं। इसमें क्या होता है, फाइल और प्रोसेस का सबका अपना ओनर होता है, वो अपने हिसाब से उसमें मॉडिफाई कर लेते हैं। अगर आपका बस रूट एक्सेस है तो आप उसमें अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, उसमें आप किसी और यूजर्स के फाइल को भी आप चेंज कर सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं मैक के बारे में। मैक का जो पूरा नाम होता है मैंडेटरी एक्सेस कंट्रोल, और हमारा जो selinux होता है हमारा ये मैक बेस पे काम करता है। इसमें क्या होता है, एवरी प्रोसेस और सिस्टम रिसोर्स के लिए स्पेशल सिक्योरिटी लेवल लगी होती है, जिसको हम लोग selinux context बोलते हैं। अगर आपको किसी डायरेक्टरी का selinux context देखनी है तो उसके लिए कमांड होती है L S hyphen L Z करोगे, कैपिटल में जेड करोगे तो इस तरह का आपको आउटपुट आएगा। यहाँ पे ये यू देख रहे हैं, ये यूजर होता है, ये आर देख रहे हैं, इसमें रोल होता है, और यहाँ पे टी जो देख रहे हैं ये होता है हमारा टाइप होता है, एस का मतलब यहाँ पे सर्विस होता है। तो selinux जब हम लोग एनेबल करते हैं तो आप यूजर बेस पे भी लगा सकते हो, रोल बेस पे भी लगा सकते हो, टाइप बेस पे भी लगा सकते हो, और ये हमारे service base. Mandatory access control में क्या होता है, इसमें पॉलिसी जो होती है प्री डिफाइंड होते हैं सब कुछ, कि कौन सा प्रोसेस कौन सा यूज़र हमारे एक्सेस करेगा कौन नहीं करेगा। अगर पॉलिसी के हिसाब से मैच नहीं करेगा तो वो हमारे डायरेक्ट डिनाई कर देता है, वो सिस्टम के अंदर में आ नहीं सकता है।
अगर आपके सिस्टम पे selinux एनेबल है तो आप उसमें लिमिटेशन सेट कर सकते हैं, user base, file base, directory base, उसमें बहुत सारे से और सिक्योरिटी एनेबल कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं selinux के मोड के बारे में। इसमें तीन मोड होते हैं, enforcing मोड होता है, permissive मोड होता है और डिसेबल मोड होता है। डिसेबल का मतलब डिसेबल। अब हम लोग बात करते हैं और दो मोड के बारे में, permissive मोड और enforcing मोड। Enforcing मोड जो होता है हमारा ये डिफ़ॉल्ट मोड होता है। अगर आप सिस्टम पे enforcing मोड एनेबल कर देते हो, अगर आपका सिस्टम enforcing मोड में एनेबल है और ये selinux पॉलिसी के अकॉर्डिंगली नहीं मिल रहा है तो ये सीधे डिनाई कर देता है, किसी को भी सिस्टम पे आने नहीं देता है। और जो दूसरा होता है permissive मोड, इसमें क्या होता है, enforcing मोड में हम लोग क्या करते हैं, enforcing मोड में हमारा क्या होता है कि ये सीधे डिनाई कर देता है। अगर पॉलिसी के अकॉर्डिंगली नहीं मिलता है तो सीधे ये डिनाई कर देता है। बट permissive मोड में क्या होता है, ये डिनाई नहीं करता है, ये अंदर आने देता है और लॉग्स जनरेट करता है। ये हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के लिए यूज करते हैं। अगर आपको कोई ट्रबल शूटिंग करनी है, डीबग्स मोड में देखनी है कोई भी चीज़, तो वो आप permissive मोड में कर सकते हो। लेकिन हमारा जो enforcing मोड होता है ये हम लोग प्रोडक्शन सर्वर में यूज करते हैं। अब हम लोग बात कर लेंगे selinux के टाइप्स के बारे में। इसमें तीन टाइप्स होते हैं। बाय डिफॉल्ट आपको टारगेटेड मिलेगा। टारगेटेड में क्या होता है, टारगेटेड प्रोसेस को प्रोटेक्ट करता है इसमें। और जो दूसरा होता है हमारा मिनिमम, इसमें क्या होता है, modification of target policy, only selected process are protected. इसमें सिर्फ सेलेक्टेड प्रोसेस को प्रोटेक्ट करता है। और दूसरा हमारा होता है एमएलएस, इसमें क्या होता है, मल्टी लेवल सिक्योरिटी प्रोटेक्ट करता है। अब हम लोग बात करेंगे selinux के कॉन्फ़िगरेशन फाइल के बारे में। इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल होती है ईटीसी के अंदर में sysconfig selinux, और ये लिंक होती है ईटीसी selinux और कॉन्फ के अंदर में होती है। अब हम लोग बात करेंगे selinux को एनेबल कैसे करते हैं। अगर आपको टेम्पोरेरी एनेबल करनी है तो उसके लिए कमांड होती है सेट इनफोर्स। उसके बाद आपको enforcing मोड में एनेबल करनी है तो यहाँ पे enforcing लिख सकते हो। अगर आपको permissive मोड में ऑन करना है तो permissive लिख सकते हो, या तो आप सेट इनफोर्स उसके बाद वन करोगे, वन में आपका enforcing मोड आ जाएगा, जीरो करोगे तो आपका permissive मोड में आएगा। और इसका स्टेटस कैसे चेक करते हैं तो उसके लिए कमांड होती है गेट इनफोर्स, या तो आप इसमें कर सकते हो ऐसी स्टेटस। तो इस तरह का आपको आउटपुट आएगा। इसको अभी मैं सेट करके भी दिखाऊंगा। अब हम लोग बात करेंगे कि selinux को परमानेंट कैसे सेट करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वी आई करके ई टी सी sysconfig और selinux के अंदर में जाओगे तो यहाँ पे आपको जहाँ पे selinux लिखा हुआ है, यहाँ पे जैसे अभी enforcing लिखा हुआ है। अगर आपको डिसेबल में करना है तो यहाँ पे आपको डिसेबल करना पड़ेगा। अगर आपको permissive मोड में करना है तो यहाँ permissive मोड करना पड़ेगा। अगर आपको enforcing में करना है तो enforcing आपको यहाँ पे करना पड़ेगा।
और उसके बाद आपको सेव करके बाहर आ जाना है। इसको कैसे सेट करते हैं मैं अभी बता रहा हूँ आपको। अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा selinux को एनेबल कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टेटस चेक कर लेते हैं अभी सिस्टम पे क्या लगा हुआ है। तो उसके लिए कमांड होती है एस ई स्टेटस। तो यहाँ पे देखिए selinux जो हमारा एनेबल यहाँ पे दिखा रहा है, और selinux का हमारा एक अपना माउंट पॉइंट होता है जो हमारा सिस एफ एस और selinux होता है, और इसकी रूट डायरेक्टरी होती है हमारी E T C selinux के अंदर में। अभी ये टारगेटेड है और हमारा करंट मोड हमारा ये enforcing है और कॉन्फ़िगरेशन फाइल मोड हमारा enforcing है। इसको हम लोग दूसरे तरीके से भी चेक कर सकते हैं। उसके लिए कमांड होती है गेट इन्फोर्स। ये देखिए अभी हमारा enforcing मोड में एनेबल है। तो इसकी हम लोग कॉन्फ़िगरेशन फाइल भी चेक कर लेते हैं, cat E T C sysconfig, उसके बाद selinux। ये देखिए आपका यहाँ पे enforcing मोड यहाँ अभी एनेबल है हमारा। अगर आपको टेम्पोररी चेंज करना है तो उसके लिए कमांड होती है सेट इन्फोर्स। उसके बाद यहाँ पे आप जो चेंज करना चाहते हैं, अभी जैसे हमारे ये enforcing में है तो इसको हम लोग permissive में चेंज करेंगे, तो उसके लिए क्या होती है जीरो। अब हम लोग स्टेटस चेक कर लेते हैं इसका दोबारा। तो उसके लिए कमांड होती है क्या, गेट इन्फोर्स। अब देखिए ये हमारा ये करंट मोड में चेंज हो गया है, ठीक है। लेकिन इसको अगर हम लोग रिबूट करेंगे तो हमारा ये दोबारा आ जाएगा enforcing मोड में, ये परमानेंट हमारा नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसका स्टेटस हम लोग अभी दूसरे कमांड से भी चेक कर लेते हैं, एस ई स्टेटस। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा करंट मोड है अभी हमारा ये permissive मोड दिखा रहा है, और जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन फाइल जो मोड हमारा दिखा रहा है ये enforcing ही दिखा रहा है, ठीक है। अब हम लोग इसको क्या करते हैं, परमानेंट चेंज करते हैं। तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा V I E T C sysconfig selinux। अब यहाँ पे हमें आना पड़ेगा, ये selinux जहाँ पे लिखा हुआ है इसके अंदर में आना पड़ेगा। यहाँ पे हमें ये चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे enforcing लिखा हुआ है। अगर आपको permissive मोड में चेंज करना है तो यहाँ पे आपको permissive यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसको सेव कर देते हैं। अब इसकी फाइल दोबारा हम लोग चेक कर लेते हैं, cat E T C sysconfig selinux, ठीक है, यहाँ पे चेंज हो गया है। अब हम लोग क्या करते हैं, दोबारा स्टेटस चेक करते हैं। तो एस ई स्टेटस, अब देखिए ये हमारा यहाँ पे चेंज हो गया है, ठीक है। अब हम लोग रिबूट भी करेंगे तो ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन पे चेंज हो गया, तो ये हमारा परमानेंट चेंज हो गया, ठीक है दोस्तों। अगर इस वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।